Hello my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Standard Data. Standard Data क्या होता है, then type of the Standard Data यानी कि कितने टाइप्स का होता है, जैसे कि macro data and micro data. Then आता है Developing the Standard Data यानी कि कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं Standard Data को डेवलप करने के लिए। Then comparison of the Standard Data with individual time study यानी कि Time Study के साथ में कंपेयर करेंगे Standard Data को। Then uses of the Standard Data, Standard Data के क्या क्या यूजेस है, कहाँ कहाँ पे यूज होता है। Then advantages of the Standard Data. तो ये सब आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है, अगर अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर करना। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। तो शुरू करते हैं हम Standard Data क्या होता है डेफिनेशन से। तो Standard Data एक कैटलॉग है नॉर्मल टाइम का, जो कि अलग-अलग एलिमेंट्स हैं जॉब के लिए, यानी कि एक जॉब को बनाने के लिए डिफरेंट एलिमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो Standard Data में क्या किया जाता है, कैलकुलेट करा जाता है नॉर्मल टाइम। नॉर्मल टाइम के लिए फिर एक कैटलॉग्स बना दिया जाता है, यानी कि अलग-अलग एलिमेंट्स का, ठीक है। तो कितना टाइम लगेगा उसको प्रिपेयर किया जाता है टाइमिंग के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरीके से जो कैटलॉग बनाया जाएगा उसको टाइमिंग को कंपाइल किया जाएगा और फिर number of standard elements, standard elements के साथ में कंपाइल किया जाएगा उसको। नेसेसरी यानी कि जो ज़रूरत क्यों पड़ी, यानी कि इस तरीके का कैटलॉग या Standard Data को बनाने की, क्योंकि क्या होता है जो भी इंडस्ट्रीज होती है ना, जो इंडस्ट्रीज होती हैं वहाँ पे सिमिलर एलिमेंट्स इन्वॉल्व होते हैं कई सारी अलग-अलग जॉब, जॉब के लिए, यानी कि सिमिलर एक टाइप के एलिमेंट्स अलग-अलग टाइप की जॉब के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। एग्जाम्पल के लिए अलग-अलग टाइप की जॉब है तो लेकिन ड्रिलिंग होल एक तरह की प्रोसेस है, एक तरह का एलिमेंट की तरह ऐड हुआ है, तो होल ड्रिलिंग की प्रोसेस तो सेम रहेगी ना सभी में, लेकिन क्या है वो जॉब अलग-अलग हो सकती हैं। तो उसी के लिए क्या किया, ड्रिलिंग होल एक कॉमन फीचर है मैनी मशीन शॉप का, ठीक है। तो लेकिन Time Study हर एक जॉब के लिए नई नई करेंगे, मशीन यानी कि ड्रिलिंग के लिए अलग-अलग Time Study करेंगे तो नेचुरली टाइम का वेस्टेज होगा, ठीक है। तो टाइम का वेस्टेज होगा तो नई नई जॉब के लिए या जो डिफरेंट जॉब है सभी के लिए अलग से Time Study करेंगे एक जो भी ऑपरेशन है उसकी। बट क्या उसकी बजाय हम क्या करते हैं, एक बारी में कर लिया उसका कि हमारी मशीन के अकॉर्डिंग जो मशीन यूज़ कर रहे हैं तो उसका एक डाटा कलेक्ट कर लिया कि इतना टाइम लग रहा है, तो उसी टाइम के अकॉर्डिंग जो भी है उसकी वैल्यूज़ को जो दूसरी जॉब है उसकी साथ में कंपाइल कर दिया जाता है। तो इस तरीके से यानी कि इन केसेस में इकोनॉमिकल होता है।
कंपाइल्ड डाटा यानी कि जो Standard Data डाटा होता है वो पहले ही से ही टाइम निकाला होता है, तो वो एक इकोनॉमिकल तरीके से काम करता है। एक बार अगर Standard Data रेडी हो गया तो एक बार मतलब जॉब एलिमेंट्स के लिए रेडी हो गया जिस ऑपरेशन के लिए होना है, देन उसका क्या किया जाएगा, स्टैंडर्ड यानी कि उसका जो भी कैटलॉग के द्वारा स्टैंडर्ड टाइम को कैलकुलेट किया जाएगा, वहाँ से रीडिंग ले ली जाएगी और टोटल टाइम जो कि कितना लगेगा उसको एस्टिमेट किया जाएगा नॉर्मल टाइम के अकॉर्डिंग, यानी कि किसी पर्टिकुलर जॉब के लिए कितना नॉर्मल टाइम लगेगा। देन उसके बाद स्टैंडर्ड टाइम को कैलकुलेट कर लिया जाएगा प्रॉपर अलाउंसेज ऐड करके। तो इस टाइप से Standard Data को रिक्वायरमेंट होती है कैलकुलेट करने के लिए। देन आता है types of the standard data. Standard data दो टाइप्स के होते हैं, जैसे कि standard data macro data and universal standard data यानी कि माइक्रो डाटा। सबसे पहले बात करेंगे Standard Data यानी कि मैक्रो डाटा की बात करेंगे। Standard Data जो कि बेस्ड अपॉन होता है, जो भी एलिमेंट्स है जो के कंपाइल्ड किए जाएँगे by representative group of element by macroscopic method, यानी कि मैक्रोस्कोपिक मतलब कि मैक्रो मतलब बड़े लेवल पे जो किया जाता है, मतलब इसमें क्या किया जाता है, नॉर्मल टाइम जो रहेगा अलग अलग जॉब यानी कि वेरियस एलिमेंट्स जो होते हैं तो उसमें एक पर्टिकुलरली ऑपरेशंस के अकॉर्डिंग, जिसकी मशीनिंग हो रही है लेथ पे या जॉब की फिटिंग हो रही है या असेंबली हो रही है पार्ट्स की, तो उसी के अकॉर्डिंग दिया जाता है। जो भी टाइम वैल्यू है Standard Data की, यानी कि तीन से चार सेकंड, वो एक तरह की मोटा मोटी करके ऐड कर दी जाती है सभी मशीन्स के लिए, यानी कि उसको हेल्प मिलता है जिसकी वजह से कि टाइमिंग है नई जॉब का बिना किसी Time Study, यानी कि हमें Time Study करे बिना ही हम थोड़ा बहुत चार पाँच सेकंड उसमें ऐड कर देते हैं, ठीक है, ताकि यानी कि तीन से चार सेकंड हम उसमें ऐड कर देते हैं ताकि मतलब एनर्जी भी सेव हो और टाइम भी सेव हो, यानी कि मोटा मोटा ही करके हिसाब लगा लेते हैं। देन आता है यूनिवर्सल Standard Data यानी कि माइक्रो डाटा। इसमें क्या है, माइक्रो लेवल पे स्टडीज करी जाती है, यानी कि यूनिवर्सल डाटा बेस्ड होता है माइन्यूट मूवमेंट्स, जैसे कि थर्बलिंग्स में कितना रीच हुआ है, कैरी होल्ड मतलब कब होल्ड कर रहा है, कब उसके पास गया है, कब उसको लिया है उसने, तो इस थर्बलिंग्स का यूज करके किया जाता है माइक्रो डाटा, यानी कि माइन्यूट छोटे छोटे चीज़ों को देखते हुए किया जाता है जो भी ऑपरेशन में होते हैं। देन उसको कंपाइल्ड किया जाता है बाय दी माइक्रोस्कोपिक मेथड्स के, के द्वारा कंपाइल किया जाता है। ये कंपाइल करेगा नॉर्मल टाइम जो कि वर्क साइकिल के लिए यूज़ किया जाता है, उसको एनालाइज किया जाता है by the fundamental type of the motion. ये एनालिसिस कैरी की जाती है फ्रेम टू फ्रेम स्टडी के लिए, यानी कि of the film of the work cycle, जो जैसे कि रिकॉर्ड किया जाता है बाय द मूवी कैमरा, यानी कि मूवी कैमरा के द्वारा इसको रिकॉर्ड किया जाता है। Method time measurement and work factor system example है यूनिवर्सल Standard Data के। और जो टाइम वैल्यू है Standard Data की यूजुअली वन पॉइंट वन सेकेंड होती है। माइक्रो डाटा डील करेगा with the big element and यानी कि मैक्रो डाटा डील करेगा बिग एलिमेंट्स के साथ में और माइक्रो डाटा डील करेगा माइन्यूट्स एलिमेंट्स के साथ में, माइन्यूट्स छोटे छोटे मोशंस के साथ में। मैक्रो डाटा कलेक्ट किया जाएगा बाय दी Time Study, जैसे कि स्टॉप वॉच स्टडीज के द्वारा हम कैलकुलेट करेंगे। वेयर जो कि मैक्रो डाटा को रिजल्ट ये स्टडी करेगा by the micro motion study analysis. लेकिन दोनों ही डाटा जो लीड करते हैं normal time for the work cycle, यानी कि नॉर्मल टाइम निकालने के लिए वर्क साइकिल के दौरान यूज करे जाते हैं। देन आता है डेवलपिंग, जो कि, कि किस तरीके से डेवलप किया जाता है Standard Data को, जो कि स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं डेवलप करने के लिए। जैसे कि फर्स्ट स्टेप क्या है, deciding, decide the range of the applicability of the standard data, यानी कि कितनी रेंज है Standard Data की एप्लीकेबिलिटी के अकॉर्डिंग, यानी कि कितनी एप्लीकेशन है, कहाँ पे यूज होगा, किस रेंज तक यूज होगा, डिसाइड करेंगे, ठीक है। Then break the job into elements such as constant element and variable element and machine element, यानी कि जो जॉब है उसको डिफरेंट एलिमेंट जैसे कि मशीन, वेरिएबल या कांस्टेंट एलिमेंट में ब्रेक डाउन करेंगे उसको। देन ऑब्टेन्ड या कंडक्ट करेंगे time study for a wide variety of job under the different set of parameter and conditions which should be same for the job for which the standard data is to be used। यानी कि जो भी Time Studies करेंगे अलग-अलग जॉब्स के लिए, अलग यानी कि पैरामीटर को अलग-अलग जॉब के लिए अलग-अलग पैरामीटर या कंडीशंस को सेट करके सेम जॉब के लिए, तो इस तरीके से स्टडीज करी जाएंगी जो कि Standard Data यूज किया जाएगा वहाँ के लिए। समराइज करेंगे Time Study को यूजिंग द समरी फॉर्म, यानी कि समरी फॉर्म का यूज करके समराइज करेंगे। देन सेपरेट करेंगे कांस्टेंट टाइम जो कि वेरिएबल टाइम के साथ में जो भी है उसको सेपरेट किया जाएगा, अलग कर लिया जाएगा। Then by statistical method calculate करेंगे average standard time for constant element, यानी कांस्टेंट एलिमेंट के लिए एवरेज स्टैंडर्ड टाइम कितना लग रहा है स्टैटिस्टिकल मेथड्स के द्वारा कैलकुलेट किया जाएगा। Then explore the job characteristics, यानी कि जॉब कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है जिसकी वजह से वेरिएबिलिटी आ रही है एलिमेंट्स में, यानी कि किस वजह से वेरिएबिलिटी आ रही है। तो एक ग्राफ प्लॉट करेंगे नॉर्मल टाइम वैल्यू यानी कि यानी कि नॉर्मल टाइम और डायमेंशन ऑफ द वेरिएबल, यानी कि वेरिएबल एलिमेंट्स के साथ में। तो इस तरीके से साइज ऑफ एलिमेंट्स का हम निकालेंगे, यानी कि जितना वेरिएबिलिटी आ रहा है, जो भी एक ग्राफ है यानी कि इसके इसका एवरेज निकाल लेंगे यहाँ से। तो जो भी ग्राफ है इसके जितना दूर होगा तो मतलब वेरिएबिलिटी उसमें ज़्यादा है, तो वेरिएबिलिटी को यूज़ किया जाता है कितना वेरिएबल है। देन उसको कंपाइल करेंगे Standard Data को। Then test the data for correctness and accuracy, यानी कि सही कितना है और एक्यूरेट कितना है, उसके लिए क्या करेंगे, डाटा को टेस्टिंग करेंगे उस डाटा की। Then comparison of standard data with the individual time study, यानी कि इंडिविजुअल Time Study के साथ में कंपेयर कैसे करते हैं Standard Data को, यानी कि Standard Data एलिमिनेट कर देता है जो भी रिक्वायरमेंट होती है, जो नीड होती है large number of time study, यानी कि जब कई बार यानी कि नंबर ज़्यादा होते हैं Time Study की तो वहाँ पे Standard Data यूज़ करेंगे तो जो भी अलग अलग Time Study जहाँ पे भी करेंगे तो वो कम हो जाएंगी, यानी कि Time Study को एलिमिनेट कर देता है लार्ज नंबर तक, ठीक है। Then Standard Data को कलेक्ट करेंगे from the large number of observation is more reliable, अगर जितने ज़्यादा ऑब्जर्वेशन होंगे उतना रिलायबल होगा। It poses greater accuracy and scope of the coverage, यानी कि जितना ज़्यादा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कलेक्ट करेंगे ऐसे ही रिलायबल होगा और उतना ही एक्यूरेट होगा एंड स्कोप कवरेज का ज़्यादा होगा। Then next क्या है, being more accurate it give better estimate for the production time, यानी कि जितना एक्यूरेट होगा उसके अकॉर्डिंग एस्टिमेशन जो होगा प्रोडक्शन टाइम का वो भी सही होगा। Then production schedule for incoming job can be better plan, यानी कि Standard Data के द्वारा जो प्रोडक्शन शेड्यूल है आने वाले जॉब्स के लिए उसको हम अच्छे से प्लानिंग कर पाएंगे। Then Standard Data फाइंड करेगा यूनिवर्सल एप्लीकेशंस को, ठीक है। नेक्स्ट आता है uses of the standard data, कहाँ पे यूज होता है, यानी कि वेरियस यूजेज है Standard Data के, जैसे कि एस्टिमेट करने के लिए स्टैंडर्ड टाइम को नई जॉब का या फिर न्यू जॉब जो कि रिपीटेटिव या नॉन रिपीटेटिव नेचर्स की होती हैं, तो क्विकली और इकोनॉमिकली एस्टिमेट करे जाएगा स्टैंडर्ड टाइम कितना लगेगा, या तो नई जॉब हो या रिपीटेटिव जॉब हो या नॉन रिपीटेटिव किसी भी टाइप की जॉब हो, तो quickly and economically standard time को एस्टिमेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। Next for estimating production time for pricing inquiry made by the customer, यानी कि प्रोडक्शन टाइम को ए, निकालने के लिए, यानी कि ताकि हम जो प्राइसिंग की इंक्वायरी कर, यानी कि कस्टमर के द्वारा कर पाए, यानी कि then next क्या होगा, जॉब डिज़ाइन के लिए या प्रोसेस प्लानिंग एंड शेड्यूलिंग के लिए यूज़ होता है। Then to measure the productive labour for the cost check, यानी कि मेजर करने के लिए लेबर प्रोडक्टिव है या नहीं है, या फिर कॉस्ट को चेक करने के लिए किया जाता है। Then for balancing production operation, यानी कि प्रोडक्शन ऑपरेशन को बैलेंसिंग करने के लिए, बैलेंस करने के लिए यूज़ करा जाता है। For as a realistic basic for the incentive plan, यानी कि रियल सिचुएशन के बेस पे, यानी कि रियलिटी के बेस पे इंसेंटिव प्लान को बनाने के लिए किया जाता है। Next for constructing time formulas, यानी कि टाइम फार्मूलाज को कंस्ट्रक्ट यानी कि बनाने के लिए किया जाता है। Then next to calculate the number of automatic machine which can a operator can handle effectively, यानी कि कैलकुलेट करने के लिए कि एक यानी कितनी ऑटोमेटिक मशीन को एक ऑपरेटर हैंडल कर सकता है। Next to find percentage efficiency of manual operation, यानी कि मैनुअली जो काम होता है तो उसकी एफिशिएंसी कितनी होगी। Then next in a machine यानी मशीन या दूसरी शॉप्स हैं जहाँ पे सिमिलर जॉब को मैन्युफैक्चर किया जाता है लेकिन उनका साइजेज अलग अलग होता है, वहाँ पे यूज़ किया जाता है। Next to find standard for the short run of custom order product, यानी कस्टम ऑर्डर प्रोडक्ट के लिए यानी कि स्टैंडर्ड या यानी कि जो भी कितना क्या रहेगा उनको निकालने के लिए यूज़ किया जाता है। रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए यूज़ करा जाता है। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया जाता है। देन मशीनिंग एंड असेंबली में यूज़ किया जाता है। Then typing and clerical job काम के लिए, यानी कि टाइपिंग वाले काम के लिए क्लरिकल जॉब है वहाँ पे यूज़ किया जाता है। फाइलिंग करने के लिए यूज़ किया जाता है। वेयर हाउसेज में यूज़ किया जाता है। पैकेजिंग के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि प्लान करना है टीम वर्क एक्टिविटीज़ को, जैसे कि गारमेंट में, में बनाने वाले, जैसे कि जो गारमेंट्स बनाने वाले कंपनीज हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, टीम वर्क की एक्टिविटीज़ को प्लान करने के लिए किया जाता है। देन एडवांटेजेस क्या है Standard Data की? जो Standard Data जो टाइम है वो standard data time can be found even when the product is not been manufacture, यानी कि अगर मान लो Standard Data टाइम है, हम उसको जब यानी कि एक बार पहले से ही हमने कैलकुलेट कर लिया उसको, देन प्रोडक्ट अगर मैन्युफैक्चर नहीं भी हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग होने से पहले ही हम उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि कितना टाइम लग सकता है इस पर्टिकुलर ऑपरेशन को करने के लिए। It provide a basis of decision making, budgeting, estimating, यानी कि एक बेसिस प्रोवाइड करता है, एक बेस प्रोवाइड करता है डिसीजन लेने के लिए या बजट डिसाइड करने के लिए या फिर एस्टिमेट लगाने के लिए। Then various time study person can arrive at identical time standard for a given method, यानी कि अलग अलग Time Study पर्सन जो है वो आइडेंटिकल टाइम स्टैंडर्ड्स के लिए गिवन मेथड्स के लिए वहाँ पे यूज़ किया जाता है, वहाँ पे अच्छा रिजल्ट देता है। Then economical then the time study by stop watch method, यानी कि अगर Time Study कर रहे हैं स्टॉप वॉच मेथड से तो वहाँ पे उससे इकोनॉमिकल है। रेटिंग या efficiency operator can be determine correctly, यानी कि किसी भी ऑपरेटर की रेटिंग या एफिशिएंसी है उसको करेक्टली डिफाइन कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं एक अच्छे तरीके से। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी तो शेयर जरूर करना। मिलेंगे एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में। Have a nice day.